आज मैं आपको फ्रेम के बारे में थोड़ से बता हूँगी कि फ्रेम आपने जब भड़ी पेंटिक करनी है तो फ्रेम किस तरह का लेना है इसमें आपके पास दो अप्शन्स हैं एक आप फ्रेम और बेस रेडी कर लें मैंने इसमें क्रेकल पेस्ट लगाई तो यहां तो आप यहां तो आप यह बेस और फ्रेम सेपरेट रहने दें यहां आप इसको अटैच कर वाले जो फ्रेम वाले हैं आपको इसको अटैच कर देंगे इसके बैक साइट पर यहां पर नेल्स लगाके इसको जोड़ दिया करते इसको paste नहीं करतें कभी भी क्योंकि वेदर के साथ यह जो एिटे ओर उतिह आस। तो जब आप इसको paste कर देते है तो इस जो यह जाता है पासीय मुट से तु? यहां पर pencil से mark लगा लें, mark लगाने से पता हो आपको आइटिया हो जोगा है, आपने अपना sculpture and paste का काम इसके अंदर-अंदर करना है, इसे बाहर नहीं करना, क्योंकि इसे बाहर frame की जगा है, और second option आपके option यह है, इसको आप जोड़ लें अपस में इस पर attach fix करवा लें मैं इस पर fix करके काम करूंगे मुझे वह जादा आसान लगता है क्योंकि बाद में जोडने से ही होते हैं बाद वकार के आपको backset से nailing करनी पड़ती है या करवानी पड़ती है तो आपका काम हराब होने के chances होते हैं तो प्यूर भूट के डोर बने वे थे और यह बड़ा अच्छा आइडियल साइज था मैंने इनको पेंट करके प्रिप्यार कर ली और बेस कट कर ली अब इन दोनों का पस में जोड़ना कैसे उसके लिए आपको यह चोटे साइज के कील चाहिए नेल्स है स्माल साइज और हमर करना है तीन चाहते पर हमर करेंगे आपका यह नेल यहां पर इसको बोड को टकिन कर लेगा आपने मुख्लिफ एरिया पर तकीबन 6 इंचिस चोड़के हर जगा पर यहां पर नेल्स लगा ले लिए अभी नेल्स को चूंकि थोड़ से शार्प होती तो इनके पर टेप लगाए जाती है आप टेप लगा लें या कोई भी कार्ट बोर्ट पेस्ट कर लें पेपर पेस्ट कर लें टेप थोड़ी वाइड होनी चाहिए मेरे पास वन इंच टेप अभेलेबल थी भी फिलहाल मैं वही यूज करें जस्ट इसका परपर जिए कि आपकी यह एक तो कोशिश करें करें को ताकि यह की ज़ए है इसके बाद आप इसके बाद इसके बाद पर पूरा पेपर लगा सकते हैं वह भी नहीं लगाँगी बस अब काम स्टार्ट करोंगे अपके सामने यह इसका फ्रेंट कर लिया था इसको बस अब वैक्स करना और वाणिश करना रह और करांगे वहां नेक्स टैप है सामने का शीच चाहँदा कहा बेस पेंट करने का बेस पेंटिंग आप बार बनाने के बाद भी हैं और उससे पहले भी कर सकते हैं जैंसा ब्पारम आप पैशन से हैं तो नहीं कि पारूँगी क्योंकि ने इसको फुरा सा पेस्स से कामने क मैं इसको बकाइदा एक्रालिक से पेंट कर रही हूं मैं ब्लैक, में जंडा, थोड़ा सा रेड, वाइट रूंगे, मुझे दिफ्रेंट कलर्स में काउंट करने है तो यह आप कलर्स ले ले ले, थोड़ा सा वाइडर ब्रश ले, फानी ले, और ब्लैक से स्टार्ट करें और आपका जो कलर है वो डाइल्यूटी होना चाहिए, इसमें पानी की कॉंटिटी जादा होना चाहिए, तांकि आपके क्रैक्स हाइड ने होना है जब आप डाइल्यूटीट कलर लेंगे तो आपका जो कलर है वो पेनिट्रेट कर जाएगा अंदर क्रैक्स में और आपके सर्फिस जो हो थोड़ी से लाइटर टोन में आ जाएगी, जैसी हाँ पर यह क्रैक्स जो हो डार्क हो रहे है, तो बहुत सा प्लोस अप से आपको ब साथ ही आप दूसरा कलर एट कर लें, मैं शॉकिंग पिंग कलर यूज कर रहे है, इसको बस शेड देने के लिए यह हिसा आपका डार्क होगा, साइड साथ की लाइट होना शूर हो जाएगी अब आप लेने, जीम इसको राइट अब डेने के लिए, थोड़ा सा बने-पिंगी सा कला हो जो है, इसमें थोड़ा सा यलो डालेंगे तो यह थोड़ा सा पीच सा एफ़ेक्ट देगा, अगर आप इसमें थोड़ा सा यलो का प्टेश्त देए करके बताती है इस अमजी डाग करूंगे ब्लैक अगर आप इस पे थोड़ से टेक्चर देना चाहें तो आप बड़ टावल लेले वेपस बड़ टावल है और इस पे ब्लॉटिंग स्टार्ट कर दे उसी होगा कि आपकी जो सर्फिस है वो मजीद लाइडर टोन में जली जाएगी और आके क्रैक्स विजिबल हो जाएगे अब डैबिंग टेखनीक भी यूशका सकते हैं ये ब्रश से इसे भी कलर ब्लेंदिंग बहुत इच्छी हो जाते हैं हाफ अप दे फ्रेम मैंने पेंट कर दिया वाकि हाफ भी इस ही मेथट से में पेंट कर दिया हाफ हलका हलका टाउल से याप इसका अब्राप लोका इक्सस कलर जो कि आपकी पांशी बेक्गांड जो रिदिया झाल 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 को वोड़क बाढ़ संवे souvent फीर new खें behaviour में रएड हाँ मैं बॉट frameworks यहां पर फॉट वरो मिमें यहां पर लिएक पाेइ सिर्ट्रेण के लिएयाँ कोई आड्यून सब्सक्राण के इसलिए बातलगे वहां अके बिढ़ें produkt विल्माइ में डिध रहे हैं If don't all the GT Kelly के आद करें के लिए नें दुल्फट छाएं तो आप रिए इसमें सब् से बड़ी जो साइस की यह है지는 कर लिए ये आपने कैसे लिती थिर फीशने सब्स् propriety आप लीफ बनाएं आपका लीफ इस फ्रेम के ऊपर भी आ सकता है आप लीफ को तो आप लीफ को तोड़ा सा बाहर भी ला सकते हैं लीफ रॉख कर लें आप लोटस की इमेज देख लें गुगल गयरा अलब राम से आपको मिल जाएंगी यह काफी बढ़ा इसका लीफ होता है इसका इतना बड़ा लीफ का साईज होगा इसका यह वो स्वाइन होता है जहां पर डैफ है जहां पर मैं थोड़ सा फोकस कर दोती हूँ यहां से स्टेम निकलेगी यह वो स्टेम पॉइंटर और लीफ आगे की तरफ निकला हुए लाइक यह इसका फ्रेंट पार्ट है तो इसको इसके दो तरीके बनाने के इसमें कि यहां तो आप इसकी बेस को बिल्कुल फ्लैट कर लें अगर मैं यहां से काम स्टार्ट कर रहे हूं तो मैं पेस्ट लेने के लिए लाइट कलर से शुरू करूंगे इसको फ्लैट कर लें अस जिस एरिया पर आपने काम करना है तो आप पहले ही ग्लू लगा लें यसी वगा कि आपको मार्क टेरिया भी विजिबल हो जाएगा कोशिश करें कि जो लीव का बेस पार्ट है वह फ्लैट रुके और इसकी जो एजी से उनको आप राइस कर लें यह मेरा बेसिक लीव का स्टुक्चर रहा है तो इसके लिए मिझे बड़े साइस की नाइफ जब आप यूज करें तो मेक शूर के आपकी यह नाइफ फुल य आपने इसके टिप नहीं यूज करनी फुल कवरेज आपकी यूज होगी तो अगर मैं यहां से राइट साइड से इसको एक्सेंड करूंगी तो मैं लेफ्ट साइड से पेस्ट एड करती जाओंगी छोटे-छोटे स्टोक्स में जैसी हाप पेस्ट करेंगे आपके देखें तो आपने देखें कि आपको लीफ इस डिरेक्शन पे जा रहा है मजीद हम नाई पैट करेंगे इसमें पेस्ट करेंगे अगर मिडल पार्ट से पेस्ट उठाऊंगी पूरे एरिया से पेस्ट उठाऊंगी तो मेरा यह पूरा लीफ राइट साइड पे बाहर को निकलना श अब इतना जितना आप मैक्सिमम इसको उठा सकते हैं वहां से उठा के इसको प्रेस करते हैं अब इस हम अभी सिर्फ बेस बना रहे हैं इसको आप वेट नाइफ से भी इसको स्मूथ कर सकते हैं और वेट ब्रुश से भी लेकिन यह पार्ट आपका उठाऊना चाहिए आपको इसको समझ नहीं आ रही होगी यह बजीद हम इसको एड़ करेंगे लीफ तो आपके सामने इसकी क्लियर पेट चरा जाएगी इसे तरह से मैं आप इस साइड पर पेस्ट एड़ करूंगी तो मैं इस लेफ्ट साइड से इसको उठा रहे हैं आप जब टिप से अठाएंगे तो आपका यह फैन बनेगा आपका लीफ एकदम से यहां से एक्स्टेंड होगा लेकिन अगर आप पूरी पेस्ट को पूरे एरिया से उठाएंगे लाइक आप ज्यादा सरी पेस्ट यहां लगांके और पूरे एरिया को जब आप इस तरह स लीएकदव करेंगे अभ पूरा पेस्ट आगे की तरफ मूब करेंगे मैं पूरे एरिया के पूरे यहां पर एजपेस्ट आड कर रह Yesterday मेंसरों लीफ आगे की तरफ चुला तक मैं इसको इसके साथ आड़ कर लोगे अब आपने इन दो जो आपने जॉइंट थे इनको आपस में माउच करना है आपका लीव वगए वहां पहूंग और यहां पर यहां पर जब जया है ने देखें लीव यहां से भिखने से अचारक नेवमोई पर ऊसए है यह हिसा प्रेस से अब हमारा फ्लैट है अब हमने इस हिसे पर कोई काम नहीं करना है अब हमने इसको फ्लैट ही रखना है कोशिश करें जाए ब्रश ने ले और इसके एजिस को भी नीट कर लें अब हम इस लीव को इस एरिया के पर यानि कि इस एज के पर लेकर आएंगे अब हम इस लीव को इस एरिया के पर यानि कि इस एज के पर लेकर आएंगे अचा आप इस paste को color, paste में भी color add कर सकते हैं, इसको बाद में भी dry होने के बाद, या अलबेट पे भी इसपे touching दे सकते हैं अब आप यह देखें, कि मैं leaf को right side of the knife उठा रही हूं, फुल एरिया से उठा रही हूं, आपके मेरे पास बड़ा सा leaf आजा है अगे एज से उठाओंगे तो सिरफ एज पार्ट एक्स्टेंड लोगा इसने मैं फुल एलिया से पेस्ट को पिक कर रहे हुआ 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 कि देखिए इसका साइज बोट बड़ा है आपको यहां पर छोटा लग रहा हुआ हुआ है इसमें अब हम यहां पर एकदम से इसको क्यों को हम इसकेभी लह प्लांर से प्लाट फॉर्म के टार्च आओ है कि जब आप्सपैसे क 탄 ज़तेहें चाण पिलाएं हुआ है अज़िए। यहां पर इसमें पेस्ट को अच्री कि प्लाट बड़ा लगां यहां पर चाक पिल्यां जाओए है अब हुआल कि आप इसको प ब्रश को वैट करके यूज करें एक हमारा सितना पाट आ गया अब हमेशक इसमें हम यहां पर कर्व दे सकते हैं कर दिया नहीं है कि हमारे यह पार्ट बने का है यह हमारा फ्लैट पार्ट बन रहा है इसके बाद थोड़ा सा शेड हम चेंज करेंगे यहां से डाफ की तरफ आ जाए और डार एकदम से नहीं आपने करना लाइट और डार को पहले मिक्स करके मिडल शेड बना देना है करें पेस्ट को उठाना शुरू करते हैं अरा हम राम से इसको पिक करें मैं इसका आपको प्लोजब दिखाते हैं तो पेस्ट को कैसे आपने पिक करना है आपका यह जो पार्टर ना ibs का पूर यहां से आपने पेस्ट को उठाना है और देखें आपका यह पार्ट इस स्टेंड रहरेंगा और कोशिश करें के पेस्ट फ्लैट करके उठाने कि यह आपके पास एक्स्टेंडड पैटल को आप यहां पर रख लें और इन दोनों पेस्ट को अपस में मर्ज कर लें कि कलर अपस में मिक्स हो जाएं इस तरह से आप लीफ को पेस्ट को एट करते जाएं यहां तक हमारा नीफ रेडी होके है नेक्स्ट पार्ट में हम थोड़ा सा कलर मजीद एट करेंगे अगर आपको लगता है कि आपके पेस्ट हाड हो रही है तो आपस में हलकी इसी ग्लू यहां जो आपके पास राइट पेस्ट एट कर लें इसको फ्लैट करें अब मैं यहां से लेट साइट से नाइप के लेट साइट से पेस्ट उठाओंगे ताकि यहां पर मेरा डूम बज जाए पेस्ट एट करते जाएं टिप से भी और बाकी नाइफ के पांट से भी एक फुल नाइफ से पेस्ट एट हो रही है और यह कॉपी बड़ी नाइफ है सबसे लाइक सबसे बड़ी नाइफ है यह जिप में इसके बाद आप इसको यहां तक एक्स्टेंड कर लें निशान आपने लगाया हुए मार्क जिस कीटर से आपको एजी ली बता चल जाएगा कि आपने कहां से कहां तक जाए इसको स्मूथ कर ले और वेट नाइफ से इन अब इन दोनों पार्ट्स को भी आपस में मिलाएं और इसको थोड़ा सा उठा लें आपकि पता चले कि यह एक ही लीव है अब आपकी जो लीव की डिरेक्शन है वाइन्स की यह होगी क्योंकि आपका सेंटर पॉइंट यह है और आपकी जितनी भी वाइन्स की इसकी लीव की वाइन्स की डिरेक्शन है वो इस ही पॉइंट की तरफ आ रही होगी आपने लीव को एक पॉइंट पर लाके अकठा कर तो जब ही होका आप पहले पाइन में बना के लोगे पहले एक ठर बढ़य को जितनी ही या वाइन से उस पाइंट पर ले में पहला बना ले के लिए ऐहाए जरूरी पहला होता है हर शी शॉरह प्यों यह जिए को चीज शॉरूर लेकर लेकर नाता है एब हम इस पार्ट पर लाने के लिए मैं लीफ में टोड़ा सा तोड़ा सा कलर मजीद करूंगे उसको डा करूंगे ड़ा करूंगे इसमें आप बलैक बी एड कर सकती है तैये टॉट अफ ब्लैक देदे ऑर इसमें इंगा अपके घम कहते हैं तो यहां पेड़ करने कि रॉक ने होटा से उसमें लिए ड्रीत करने से कवह बढ़ा है राइड करने इसमें लिए ल्ग क्रीन करने से कोई बीकलर करने से वह कंद नहीं होता कुछ ऐसे बनाते हैं विडियो मैं आपको अपेता सबैस करता हैं कुछ बीसिक सब्सक्राइबेस करें विद्व नहीं बनाने हनाे कि और पोला हैर बिल्ट घर भी बिल्ट है डल्लाम ब्लाइक शांग ₱ होट से रहर। करने के लिए चेंजु है और दो रूपकर छूब अचाहिए प्या पिन्ट को मतलाई यह इसके पर आएगा बुट के उपर तो बुट पे हम इस तरह नहीं लगा सकते हम इसको बेस पे लगा के लीफ को ठालेंगे और यहां पर इसको आड़ करते हैं और इन दोनों को आपस में लाएं और इस सेंटर पांट में आप आजएं ब्रश से बहुत अच्छी ब्लेंडिंग होती है अब आप यह नोट करें कि यह जबाब ब्रश उसकरते हैं तो आपस में कलर भी ब्लेंड हो जाते हैं और पेस्ट भी स्मूध होके अच्छा सा एक टेक्शर उसमें आजाता है कुले हमने इस पार् staर को बनाने और जितना भी हमारा हमारा पार्ट होगा ये कर्व항 आउट अब करव बनाने के लिए हमें एक तो तहले इस एरिया को कवर कर ना पड़ेगा अब पेस्ट लगा लहां। कि हमारे पास जो नाइव का साइज है उसमें हाफ अफ पेस्ट तो कर्व हो जाएगी ना और हाफ अफ जो पेस्ट है वो यहां पर लगेगी आपको मैं पताती है इस तरह शायद आपको समझना आए तुब से पहले मैं इस एरिया को कवर करूँगी मैक्सिमम बेस बना लूँगे कर्व करने के लिए मैक्सिमम क्योंकि आदि पेस आदि सजादा एरिया तो कर्व हो जाएगा यह हमारा जो सेंटर पॉइंट था इसकी तरफ में आ रही है यह हिसा दी मिझे कम्प्लीट करने आपको लगे के पेस्ट कम है तो मजीद आड़ करने यह हमारा एज जो है यह हमने बनाना है वह समय करीब करते हैं यह हिसा हमने बनाना है पानी लगा के इसको स्मूठ करें लिए जुरूर नहीं है कि आप इस एरिया पर बहुत पेस्ट लगाएं इस पर ना भी लगाएं तो कोई शू नहीं हमें बिसिकलिए साइट्स को उठाने सेंटर पार्ट बेशक्त डेप्थ में रहें ठीक है जैसे मैंने इससे को सिरफ पेंट ही करती है में बस ब्रश में पेस्ट लगी हुए थी उससे मैंने जास इसको कलर करती है यह मैंने सारा हिसा कबर कर दिया इसको भी मैं इससे को बस फ्लैट करती हुए यह आपको भी थोड़ी दे में समझ आएगी कि मैंने यह काम पहले क्यों किया है डीफ मैंने पहले क्यों सारा ड्रॉ कर लिए इस लीफ को फ्लैट कर लिए अच्छे तरह से अब हम लोगों ने कर पैटल गना लिए यह मैंने रफ सा किया है यह बहुत नीट नहीं है इसी के पर पैटल आजाएगी तो पैटल और वह सारा हिसा हाइड हो जागे है लाइक हमने हाफ आफ तर लीफ बड़ा नीट सा बनाया है और हाफ आफ तर लीफ हमारा जिसे में कर पैटल आनी है वह हमने बस ब्रैंटम लीज को कलर फिल कर लिया है अज़ा है जो अपने कव पार्ट बनाने तो कलर को शेड बिलकुल चेंज हो जाएगा यह ताक हो जाएगा यह लाइट हो जाएगा और कि तरफ चाई तरफ कर रही ह। क्योंकि यह बैक साइ्ट अफ डालीफ है और जो जो आइक साइट और फरन्ट साइट के शेड में हमेश्छा फरक होता है आप नेशर लीव उठाके देख लें, तो बैक साइड बाज लीव की लाइड होती है, और फर्न डाक होती है, और कुछ की बैक डाक होती है, तो बैक और फर्न साइड के शेड में थोड़ा सा फरक होना लाज़ी है, अच्छा मैं पेस्ट रेडी कर लिए, थोड़ी सी मैं डा बिनाया इसमें अगर दाल ले में और तो मिजीद कलर चेंड हो देगा लाइक में मजीद तो तो ऑज़ी थोड़ास वेड़ा रहें को है तो मेरी पेस्टों इसी थिन हो गई है कलर जब भी न आलती है यह पर डाली हो जती है div-sum ओपैर एजंट इससे आहने पेश्ट को ठिक करें vip लंब पैरस ठीक कर सकता है जिपसं और सथा कोई अपूछ को सकता है POTI PAWDb अब आप मैंड में पहले बना लें कि लीव की कर्ब पोजिशन लाइक एच से वो करव हो रहा है ठीक है एच से आगे के तरफ जा रहा है तो पेस्ट उठाएं एसकेप आदिंग पेस्ट और इसको इतना आप नाइफ में अठास इतना ठागे हमें ये पैक साइड बिसिकले चाहिए इसके लाइक दिस पेस्ट थोड़ी हार्ड होनी चाहिए लिए इसमें थोड़ा से श्मूथ करें जॉइनिंग पार्ट जोते है लीव का वह एठ ही चुँके लीव है तो जॉइनिंग पॉइंट है वह आपका बहुत एक मिलना चाहिए आपस लेए यहां से अम स्टाट करें आपके लीव का हलका सब हमने कर्फ किया है अप्लासर डालें तो पेस्ट हो हार्ड होना शुरू हो जाती है तो आप इसको हलका सा प्रेस करें इसमें ग्रूप करें तो यह साफ्ट हो जाती है पिरसे बोल्ड को क्रीन कर लें तो यहां से पेस्ट अठाने है राइट से अठाने लेट से अठाने तो नस्ता नहीं है करेंगे तो यह स्टाइट करते हैं यह आपको एक्स्टेंड हो रहा पार्ट है टिप से करेंगे कि फैन बन जाएगा देखें इसके बैक साइट पे भी हमारे पास फ्लेयर आ गई है अब आप इसको आपकी लाइन इस डिरेक्शन में तो आपने यहां इसे लीव उठाने यहां पर इसको एड कर देना है इन्वर्टिट थोड़ से यह टेक्निकल पार्ट होते हैं इसका रहा ह्या लखना इसको आपस में एक को चाहिए और यहां देखें इसको आपस में एक थाया questo क्योंकि बाद में बनाना मुश्किल हो जाता है वो हमने पहले ही पूरी बेस्ट प्रिपेर कर ली थी और अब हमारा कर बीप चर रहा अच्छा बाद आप इस जगा पर कोई सपोर्ट दे सकते हैं आप यहां पर पेस्ट आट कर लें अगर आपको लग रहा है कि आपका यह बहुत आगे की तरफ गिर रहा है तो आप इदे थोड़ा सा पेस्ट का बाल बना के यहां पर रख ले वह हाइट भी हो जाएगा और इसको सपोर्ट भी मिल जाएगी ठीक है तो हमारी कर बना आपको आपको लग रहा है कि आपको लग रहा है कि आपको यहां से बेस्ट पर भी थराग हो रही है तो आप इसको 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 तरह से साफ कर लें अब हम थोड़ा सा और मज़ीद कर लीव बनाएंगे आपके सामने में एक बिल्कुल कंप्लीट लीव बना दिया आप इसको साइज छोटा भी कर सकते हैं और इसकी शेप चेंज भी कर सकते हैं डारेक्शन भी चेंज कर सकते हैं वह आपके उपर है जे दिस को हम यह पर हैट करेंगे इस इन दोनों पार्ट्स को आपस में इच्छी तरह से मिलाएं ताके वह एक ही लगे असल काम ही है कि जोड़े हैं या आप पार्ट अब दे लीव जित लगा रहे हैं वह आपस में मर्ज होने जाहिए यह ना हो कि आप लगे कि आपने पा अगर आपको लग रहा है कि आपका लीव बढ़ा होता है इसका वेट भी जादा है इसमें पेस्ट भी जादा उस्तमाल हो रही है तो आप नीचे थोड़ी सी सपोर्ट देंगे इसमें नीचे छोटा सा बॉल बनाके पेस्ट का तो गो रहते हैं तीशू भी रख सकते हैं लेकिन नजर आएगा बेतर है कि आप बॉल बनाके रख ले और इनको इस पार्ट को इची तरह से मर्च कर दें जो जॉइंट पार्ट है ठीक है आप इसको शेप भी देसे कि देस अगर आपको लगता है कि आपको साथ साथ बेस गंदी हो रही है यहां पर इतना मसला नहीं है चूंकि हम फ्रेम पर काम कर रहे है तो फ्रेम की जो सफाई है या नीटनेस वह बहुत जरूरी है इसके बाद हम यहां से कर्व करेंग लीफ को हमने स्टेप भी हाइट करना है क्योंकि बहुत ज़दा विजिबल ना हो है तो आप शेप मजीद इसको यहां से थोड़ा हिसा कम भी कर सकते है अब हमने यह बाला पार्ट बनाने है अब लीफ राइट टू लेफ इन्वर्ट कर्व होगा इसके लिए आपने बस यह देखने है कि हमारा अगर लीफ यहां सुटते है तो वह इन्वर्ट कर्व होगा और रिगेंपल अब इसको अगर राइट साइट से उठा रहे हैं तो आटमेटिकली आपके जो यह वह लीफ का पार्ट ही है कर्व होना शुरू होगा तो आप इसको लेफ्ट साइट से उठाएं ताकि राइट साइट से आपके पास कर्व पार्ट आजाए इसको आट करते हैं और इसको बेस पे उतार लें यहां पे आट कर लें पिल्कुल एजटो एज़ आट करेंगे अब हमने लास्ट करते हैं जो मैं चारी थोड़ा बड़े साइस की पेटल भी हो और उसके लिए आपको पेस्ट को थोड़ा सा हार्ड रखना पड़ेगा अब हार्ड भी रखना पड़ेगा और थोड़ा थिक भी रखना पड़ेगा इस आप पेस्ट एड़ करते जाएं अब यहां से हम राम से इसको ठालेंगे लिए कि हम बैक साइट चाहिए तो हम इसको फोकस करेंगे तो इसे एज़े में मैं कट करेंगे और राम से इसको उठाके इसके साथ ही आट करते हैं इसको जॉइन कर लें इस पॉइंट पे और आपस में हम आट करते हैं तो एक ही पेडल लेंगे लिए इस अब इस साइट से इसको जॉइंट कर दो इस साइड से हम इसके तोड़ा से इंवर्ट रखेंगे अचा अगर आप चाहें तो इसके पर एक और कर भी दे सकते हैं वो मैं आपको बताते हैं कि वो कैसे करना है प्रीकि ये कर्व बेस सपोर्ट बन जाएगी और इसके पर एक और करवा जागा तेस थोड़ी थिक रखेंगे और इसको पेस टांट करते हैं इस ये प्रेंट हो जाएगी ये कि हमने को पाट विजिबल कर लें इसको आपर आप से उतार लें अगर आपको लबते के एक्स्ट्रा पार्ट ने कुछ तो आप काट लें पेटल को लिफ्ट करें अराम से से इसको आप लिफ्ट करें आपको आप लिफ्ट करें आप करेंके लिफ्ट को थे लिफ्ट करणे लिफ्ट अगर ये अगर आप इदर भी अज़ाओ दें जो तो यहां पर भी कर लें दरवाइस आप इसको आपस में मिला लें वैट पेस्ट है एजी ली मिल जाएज़ें और इस पांट को भी आप बिला लें आजें तो इस तरह आपके पास बेस सपोर्ट भी आ गए और पेटल को कर्व भी बड़ा आगे बेस को साथ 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 कर लें यह बहुत जरूरी काम है यह नहीं हो कि आपकी बेस गंगे प्रेम गंदा हो जाए ठीक है इसको थोड़ा संदर कर ले ले और इस नीटनेस बड़ी जरूरी है आप हो चक कर लें कि कहीं से आपकी अगर आप इस हिसे में भी मजीद एंट करना चाहते हैं आप चारियें कि इसको बड़ा कर्व मिल दे तो यहां पर भी कर लें क्योंकि में पर थोड़ी सी पेस्ट बच्टी है और मैं यहां पर इसको कोशिश करूँगी कि इस्तमाब कर लो तो हम आपस एक लीफ रेडी हुए वह दिपनाना है वह डिपेंड करता है एडिया पर जितना बचेगा इससे पर हम इसको इपड़ कर लेंगे इस तरह से आप इसको ठावने इसको आपक साइड जो हमारी हराब होगे इसको हमें उल्टा उठाना था अगा आपक करते जाएं बेस को और यह हमारे हमारी फ्रंट है तो आप इसको फोकस करें आप इसको अथा लें इसको इसको अथा लें इसको पाट आपके है बहुत बड़ा नहीं है लेकिन इसको में आप अब्याट कर सकते हैं पेस्ट को अपस में मर्च करें इस पाट को भी यहां को अब्याट करें और वेट ब्रॉश से इसको मिठा लें इस तरह से आपके एक कर्फ पेटल रेडी है इंप्रक्ट आपके लोग्डस पेटल अभी कफी हते करें रेडिया लेकिन इसका एक और स्टेप बड़ा जरूर और करें पेस्ट और कलर जाएं तो आप इसका शेज़ दिखें यह मैंने लाइटर शेड बनाया है लीव से वाइन यह तो यह मेरी पेस्ट पेस्ट एक्रश विट बनानी है तो यह मेरी पेस्ट रेडिया है प्लस्टर पारस अल्र, लाइट खलर और ग्लूम यह तीन चीज मिला के यह पेस्ट रेडी जाली है और यह पेस्ट कफी सॉफ्ट है यह कोन है काइपिंग बैग है इसको मैं अपने हाथ में थाए और कप में रखने किसी भी तूसर पेस्ट पर ठाके अंडर की तरह कि इसको ताल दें कि आपके प्राइब दीना में मृप मीट और के अंतलर केकल देते डाके क्रीट इसको क्यां अनीन्छ बेगा दूसर चाट करें पहुत बडेक सा बित woods को मैं बहुत मोथमय कांच बनानी है यह वैन्छ बहुत बडेक से बनानी है कि यहां दिखें पिलकी सिट टिप जुरूर कड़ेगी मैं और अपराम से इस पेस्ट खवाप आगी करें अगर आपको डर है कि इसमें बबल ना हो अगर आपको डर है कि इसमें बबल है तो आप इसको यह प्रेस कर क्या लेकर देजाए अब लाइन लगा के देख लें बहुत बरी के लाइन इतनी है कि वह निकल ने रही है मैं थोड़ सा और कट करूंगे अब यह लाइन बिल्कुल मुनसिप सी है नमोटी है और नहीं करता है लिक्ष्ट्रकॉन को मैं हमेशा काट लेती है कि पेस इतनी ज्यादा होती है आप इतनी काट ले और इसमें आप इसको पैक कर सकते है जो कर्टिट पार इसमें यहां पर आप नॉट लगा लें जिसे व आप पहले सेंटर पॉइंट बना लें इसका पर इसमेंपल यह हमारे सेंटर है कर्व में जाएंगी यह बड़ा इंपॉर्टन पॉइंट है इसको मैं थोड़ा साब को करीब कटके बताती है आप रफ्ली सी लाइन्स पहले ही डॉप कर लें पॉर इसमेंपल इस जार मिडल पॉइंट यह वह पॉइंट है जहां पर आपकी सारी वाइन्स आके मिलेंगे तो आप इसको हलकी हलकी यहां पर लाइन्स दे देंगे यह स्ट्रेट की शकल में नहीं होंगे यह वाइए भी होंगी कुछ वाइन्स आप इस तरह से अपने जब भी लाइन्स लगानी है तो कोशिश करें कि आपकी टिप आपकी बेस को टच ना कर रही हो आपने यहां से स्टार्ट करेंगे ए भर एख्यूर्यू झैं कि मैं आपको इसका क्लोज अप दिखाथी गए आपने सब्सक्राइम क्रेम इंग मेरी कोण बेस को टेच नहीं कर रही है इस तरह आपके पास बिल्कुल सीधी लाइन आएगी लेकिन अगर आप इसको टेच करेंगे तो हो सकता है आपकी लाइन जो है वो तो जाए और दी शेप हो जाए यह हमारा सेंटर पॉइंट है यह वाला आपको दिखाती है दुबारा यहाँ पर आपके सब जॉइन होगी लेकिन कुछ वाइन्स वाइ की शकल में भी होती है यह जैसे यहाँ पर यह इसको लेकिन लीव फैन की शकल में है वाइडर है तो इसने इसको सपोर्ट करना है इस तरह से आप सारी वाइन्स पैट करने है जहां पर मैंने मार्क किया हूए अच्छा इसकी बैट साइट को आप थोड़ा सा लाइट कलर भी दे सकते हैं हमने शेड देना है लेकिन शेडिंग हम जो भी ब्राइब कर देंगे तो में थोड़ा साइए लाइटर वर्ली जो कलर पेस्ट मैंने कॉन बनाई है वही मिलोंगे इसको थोड़ा साइट करके यहां पर इसको मैं लाइट कर दोगे अक्राली कलर भी कर सकते हैं और पेस्ट को डाली उट करके भी यूज़ कर सकते हैं अब के पास अगर कलरेडी है तो पेस्ट को यूश कर लें, दर्वाइस आप अप अक्रिलिक कलर कर लें यह जो लाइज है जो पने बनाए इनको जड़ा राइ हो लेने दे, उसके बाद हम इसको थोड़ाद सा शेयर देंके आप अ-टर से भी ले सकते हैं यहां पर ठाय में अपर च्राया में इसको है यहां पर इसको इसको बाद में असरा के दें operate कि अच्छ बेस अगती है जन्यहां आप यहीं को ही यहां पर सब्रेद करें औह अभी मैं इसको ज़्यादा कलर नहीं दे सकती है। इस अरिया को दुर्वाइड करूँगे और इसको अडूरा करूँगी। बहुत ज़्यादा वाइंस आड़ करनी है। इसमें वाइंस ही नज़र आरही है। लीव की जो असल शेप है वो नीचे छुप जाए। आपने कोश्च करने हैं कि जितनी जरूरत है उतनी ही आट करें तरह से हमारे लीफ पिल्कुल एड़ी है मैं थोड़ा सापको यहां पर शेड ब्लैक शेड करके बता दे दिया है कि मैं यह ब्लैक लेरी हूं कलर मुझे यह हिस्ता थोड़ा सा डाउक चाहिए था इसको शेड क इसके जो हमने लाइन की इसके पर भी हम लोग लगाएंगे अग इस एजिस पर गड़ा कलर कर ले पहले और इसको फ़रा सा अंदर अंदर लेजाए श्प्रेड कर ले इसके बाद आप ब्रश को अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेए साफ करके इसी कलर को आगे फिला ले यह वाइन्स थोड़ी वेट है मैं इनको जादर टेश नहीं कर रही है कि आपने इनके उपर भी कलर करना है ताके वह इसका पाट लगे लग से अलग लग वाइन्स नजर ना आए इसका थोड़ा से हैं अंदर की तरह फिला लेए यह पेंटिंग टेखनीक में आज़ते हैं कि यह ब्लेंडिंग पार्ट है तो अब अगर आपको पेंटिंग आती है तो यह तो बहुत आपके लिए नहीं आती तो यहां से आप देखके सीख सकते हैं अब इस पार्ट को थोड़ा साथ कर सकते हैं अब इस पार्ट को थोड़ा साथ कर सकते हैं और इसको ब्लेंड हो जाएं आपस में कर देखके लिए अब इस तरह से शीर बंग जाएगा हमारे लेसन जो लीफ का फॉर्स लेसन है रोटूस लीफ का और यह का बड़ा लीफ का अप मेरे हाथ के अंधाजा लगा सकते हैं अभी जब जैसे ही हम इस पर फ्लार बनेंगी तो इसकी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा और यह हमारे लीफ पर इसके हाई टप चेक कर लें यह साइड्स है और इसका इन्होर पाट है I hope आपको यह लेसन अच्छा लगाऊगा